नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। महाराष्ट्र और झारखंड विधानसभा चुनाव के लिए मतगणना का काम शुरू हो चुका है और फिलहाल पोस्टल बैलेट की गिनती चल रही है और ये गिनती दर्शा रही है कि दोनों राज्यों में NDA को भारी बढ़त मिलने के संकेत दिख रहे हैं। हम आपको बता दें कि महाराष्ट्र में महायुति यानी जो NDA का स्वरूप है, महाराष्ट्र का महायुति का सत्तारूढ़ गठबंधन भारी बढ़त बनाए हुए है और चाहे उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस हों, चाहे मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हों, एक और उप मुख्यमंत्री अजित पवार हों, ये अपनी अपनी सीटों से आगे चल रहे हैं। महाराष्ट्र बीजेपी अध्यक्ष चंद्रशेखर बावनकुले भी अपनी सीट से आगे चल रहे हैं। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले भी अपनी सीट से आगे चल रहे हैं। और खास बात यह है कि महाराष्ट्र में इस बार हिंदुत्व एक बड़ा मुद्दा था। महाराष्ट्र की जनता इस बात का भी फैसला कर रही है कि असली शिवसेना एकनाथ शिंदे वाली है या उद्धव ठाकरे वाली। महाराष्ट्र की जनता इस बार यह भी फैसला कर रही है कि एनसीपी असली अजीत पवार के नेतृत्व वाली है या शरद पवार के नेतृत्व वाली। इस चुनाव में एक चीज देखने को मिली थी कि सभी ने बड़ी मेहनत की थी। जनता ने जो मतदान किया है उसके जो शुरुआती रुझान सामने आ रहे हैं वो दिखा रहे हैं कि एक बार फिर प्रचंड बहुमत के साथ महायुति सत्ता में लौट सकता है। और देखा जाए तो ये लगातार तीसरी जीत होगी बीजेपी की। हम आपको बता दें कि अगर हम बात करें इससे पहले की तो बीजेपी और शिवसेना की वहां पर सरकार थी, देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री थे। उसके बाद बीजेपी शिवसेना गठबंधन को ही बहुमत दिया था पिछले चुनाव में, 2019 के चुनाव में जनता ने। हालांकि उद्धव ठाकरे जाकर एनसीपी और कांग्रेस के साथ मिल गए थे, वो मुख्यमंत्री बन गए थे। लेकिन अगर हम बात करें 2019 के मतदान के नतीजों की तो वो बीजेपी शिवसेना को मैंडेट था। इस बार का मैंडेट भी बीजेपी शिवसेना और अजीत पवार के नेतृत्व वाली एनसीपी को मिलता दिख रहा है। बड़ी बढ़त के साथ ये दिख रहा है कि जो mva गठबंधन है, आप देखिए कि चाहे सीटों का बंटवारा हो, चाहे मुख्यमंत्री का फेस कौन होगा, इस मुद्दे को लेकर आपसी विवाद mva में शुरू से नजर आ रहे थे और शायद उसी का खामियाजा भुगतना पड़ रहा है अगर ये जो शुरुआती रुझान है नतीजों में परिवर्तित होते हैं तो। फिलहाल अगर हम आपको बात करें कि बहुत अटैक किया गया था इस चुनाव में आरएसएस पर mva की तरफ से, और आरएसएस का जो गढ़ है नागपुर, वहां पर बीजेपी भारी बढ़त बनाए हुए है। देवेंद्र फडणवीस वहां से हैं, चंद्रशेखर बावनकुले हैं और भी तमाम उम्मीदवार हैं। तो नागपुर की सभी सीटों पर बीजेपी अच्छी बढ़त बनाए हुए हैं। वहां से सांसद हैं केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी। और मुंबई में भी अगर हम देखें तो अगर बात करें जो फिलहाल जो रुझान सामने आ रहे हैं, मुंबई में भी शिवसेना बीजेपी का जो गठबंधन है वो अच्छी बढ़त लेता दिख रहा है। बाबा सिद्दीकी के बेटे जीशान सिद्दीकी भी अपनी सीट से बांद्रा पश्चिम से आगे चल रहे हैं। और इसके अलावा भी फिलहाल रुझान है, अगर हम बात करें इस समय जो रुझान सामने आए हैं 288 सीटों के, तो आपको बता दें कि बावन सीटों के रुझान सामने आए हैं, जिसमें महायुति चौवालीस पर और एमवीए सात पर बढ़त बनाए हुए। तो आप देख सकते हैं कि चवालीस और सात कितना ज्यादा अंतर है। ये अंतर पाट पाना एमवीए के लिए बहुत मुश्किल हो सकता है अगर ये बढ़त महायुति की बनी रहती है। दूसरी ओर झारखंड की बात करते हैं। झारखंड में देखिए एक चीज साफ नजर आ रही थी कि सरकार बदलने वाली है और इस चुनाव में जो बांग्लादेशी घुसपैठिए हैं, जो झारखंड में घुस चुके हैं, जो कि वहां पर जमीनों पर कब्जा कर रहे हैं, वहां पर अपने पहचान पत्र इत्यादि बनवाकर वहां पर जो स्थानीय लोग हैं उनका हक मार रहे हैं, ये एक बड़ा मुद्दा था। बांग्लादेशी घुसपैठ एक बड़ा मुद्दा था, घुसपैठिए बड़ा मुद्दा था। बीजेपी ने आक्रामक तरीके से चुनाव लड़ा था और बड़ी सधी हुई रणनीति से बूथ लेवल पर किस तरीके से मजबूत अपना बूथ जो सबसे मजबूत किस तरीके से हो सके इस बारे में पूरी मेहनत करने के लिए शिवराज सिंह चौहान केंद्रीय मंत्री, असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा की तीन चार महीने से ड्यूटी लगा दी गई थी, वो वहीं जमे हुए थे, लगातार छोटी छोटी बड़ी बड़ी बैठकें कर रहे थे, कहीं पर कोई गलती नहीं हो इस बात की उन्होंने पूरी की पूरी तैयारी रखी थी और इस बात का ख्याल रखा था कि कहीं कोई गलती ना हो जाए। और अगर जो रुझान सामने आ रहे हैं, हम आपको बता दें इक्यासी सीटें हैं झारखंड में और 25 पर NDA और 10 पर इंडिया गठबंधन आगे है। अगर हम बात करते हैं NDA की तो चंपई सोरेन देखिए जो पूर्व मुख्यमंत्री थे वो संथाल परगना के बड़े लीडर माने जाते हैं, वो बीजेपी में आए, उसका बड़ा लाभ बीजेपी को होता मिलता दिख रहा है। इसके अलावा बीजेपी में कुछ नेता बीजेपी से पार्टी छोड़कर भी गए थे, लेकिन बीजेपी ने उनको खास तवज्जो नहीं दी, अपने मूल मुद्दों पर ध्यान रखा और कई ऐसे फेस इस बार मैदान में उतारे हैं जिनका कोई राजनीतिक अनुभव नहीं था। जनता को ये दिखाया है बीजेपी ने कि हम आपके मुद्दों को हल कराने के लिए आपके बीच से ही एक उम्मीदवार ला रहे हैं, इसका फायदा होता दिख रहा है बीजेपी को। और बड़ी सधी हुई रणनीति से हमने देखा कि बीजेपी ने चुनाव लड़ा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की चाहे रोड शो हो चाहे रैलियां हों, अपार भीड़ उमड़ रही थी उसमें। और खास बात यह देखिए कि अगर हम वहीं इंडिया गठबंधन की बात करते हैं तो लास्ट मोमेंट तक उम्मीदवार का जब नामांकन पत्र दाखिल करने का अंतिम दिन होता है तब तक आरजेडी नाराज थी, जो कांग्रेस और जेएमएम के नेता एक दूसरे के खिलाफ बयान दे रहे थे, तो ये जो गठबंधन है बिखरा हुआ नजर आ रहा था। और हेमंत सोरेन की जो इमेज है वो घोटाले के आरोप लगने से जरूर खराब हुई है, जिस तरह से वहां पर ईडी के छापे पड़े और मंत्रियों के सहायकों के घर से करोड़ों रुपए की बरामदगी हुई, ये दिखाता है कि झारखंड में किस तरीके से पांच साल जमकर भ्रष्टाचार हुआ। तो जनता ने भ्रष्टाचार के विरुद्ध एक मैंडेट दिया है, ऐसा लगता है अगर ये जो रुझान नतीजों में परिवर्तित होते हैं। फिलहाल हम आपको एक बार फिर बताते हैं इस समय का जो ताज़ा रुझान है। महाराष्ट्र की बात करें तो दो सौ में से सत्तावन रुझान सामने हैं, जिसमें से सैंतालीस महायुति और सात एमवीए यानी कांग्रेस वाला गठबंधन, तो सैंतालीस और सात, चालीस का अंतर है, बहुत बड़ा अंतर है। वहीं झारखंड की बात कर लें तो इक्यासी सीटें हैं, वहां पर पैंतीस के रुझान सामने हैं और पच्चीस पर NDA और दस पर इंडिया गठबंधन, बहुत अंतर है। तो फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। अगली चर्चा में आपके साथ फिर जुड़ेंगे और आपको बताएंगे ताजा रुझान और जो परिणाम आ गए होंगे उनसे भी आपको कराएंगे अवगत। फिलहाल आप देखते रहिए Prabhasakshi.
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।